Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel I Q students point. So guys, हमारा इकोसिस्टम चल रहा था। इकोसिस्टम हमने हाफ कंप्लीट किया, ये वाला पढ़ लिया, सेकंड यूनिट भी जो है थोड़ी सी रहती है, यहाँ से हम कंटिन्यू करते हैं। Third unit and fourth unit को भी साथ में कंप्लीट करते हैं। यूनिट इन द सेंस कि आपकी सेकंड यूनिट के अंदर फोर्थ चैप्टर है, सॉरी चार चैप्टर्स में से हमने दो को कंप्लीट कर लिया था, जो सेकंड हाफ बचता था उसको कंप्लीट करके थर्ड एंड फोर्थ को भी कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, सो हम वहीं से कंटिन्यू करते हैं जहाँ से हमने लास्ट क्लास में छोड़ा था। So let's start. अब हमें देखना है क्या पारितंत्रीय पिरामिड। देखो जी, पारितंत्रीय पिरामिड क्या होता है। जो हमारी फूड चेन होती है उसके अलग-अलग एनर्जी सोर्सेज होते हैं, तो उन सभी के अंदर जीवों को दर्शाने के लिए, दिखाने के लिए क्या बनता है हमारा पारितंत्रीय पिरामिड बनता है। पारितंत्रीय पिरामिड जो होता है अलग-अलग तरीके का होता है। ये बहुत शॉर्ट में बता देती हूँ मैं आपको कि अलग-अलग तरीके लिखने नहीं हैं आपको, बस नॉलेज के लिए काम आएंगे। जैसे अपराइट है, इन्वर्टेड है, स्पिंडल है, या फिर उसके अलावा जो है हमारा ये तीन तरीके के ही बेसिक रखे जाते हैं। उसके बाद हमारा क्या आता है, संख्या पिरामिड। संख्या पिरामिड क्या होता है? संख्या पिरामिड एक पोषण स्तर में जीवों की संख्या के आधार पर बनाया जाता है, जो कि संख्या पिरामिड या फिर नंबर पिरामिड कहलाते हैं। पिरामिड उत्पादक और उपभोक्ता जो आपने फर्स्ट क्लास में पढ़े थे उसके बीच का रिलेशन होता है, और तालाब और घासीय परि-, पारितंत्र के अंदर ये सीधे तौर पे भी देखा जाता है, और ये ज़्यादातर सीधा संख्या पिरामिड या उल्टा संख्या पिरामिड के ही तरीके से देखा जाता है, समझा जाता है। ठीक है, तो ये वो चीज़ है। अच्छा जी, अब ये वाली चीज़ जो है हमारी पिरामिड का कि भाई इसके अंदर कि नंबर प्रोड्यूसर्स आर मैक्सिमम बहुत होते हैं, और इसके साथ साथ सबसे ज़्यादा ये फूड को ट्रांसफ़र करते हैं दस परसेंट अपने बाकी उसमें, और ये नाइन्टी परसेंट के फूड को वेस्टेज करते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा संख्या पिरामिड। अब आता है बायोमास पिरामिड। बायोमास पिरामिड में क्या बात बताई गई है कि biomass is amount of living matter at any particular trophic level at a given time. ठीक है, मीन्स कि जो हमारे खाद्य श्रृंखला फूड चेन है उस सभी में पोषण स्तरों के कुल जीवों का जो लेवल होता है वो बायोमास पिरामिड के रूप में जाना जाता है। तो इस पिरामिड का आधार जो है जीवों का एक नॉर्मल सा, अ, रूल रखा जाता है। बायोमास में जीवों के शुष्क भार जो होती हुई हैं, सूखी हुई, उनको इंक्लूड किया जाता है। पिरामिड ऑफ बायोमास जो है, biomass is terrestrial ecosystem is using upright. ठीक है, इस पर क्वेश्चन भी मैंने आपको आगे प्रोवाइड किया है, तो क्वेश्चन आपको समझ आ जाएगा कि वो क्या है।
It is least in top carnivorous, example trees and grasslands ecosystem etcetera etcetera. Okay, next है ऊर्जा पिरामिड। ये एक लेवल से दूसरे लेवल तक एनर्जी को प्रोवाइड करता है, उसको कहते हैं ऊर्जा पिरामिड। ऊर्जा पिरामिड हमेशा से सीधा बनता है, क्यों? क्योंकि ये ऊर्जाओं को अपने पास रखकर दूसरी जगह पर पहुंचाता है, टेन परसेंट तक पहुंचाता है। ठीक है, तो अगर हम इसको नॉर्मली और अच्छे से समझें तो pyramid of energy is always upright because, because the flow of energy is undirectional from producer consumer level. Okay, तो जो energy conduct is maximum in producer. ठीक है, सो ये वाली चीज़ है। अब जी बात आती है हमारी इससे आगे की, तो थोड़ी सी मैं और इसके अंदर आपको बता दूँ कि ये जो मैंने अभी आपको बताया कि एनर्जी टेन परसेंट फेंकता है, तो ये लॉ ऑफ लिंडमैन नाइनटीन फोर्टी टू के अकॉर्डिंग ये चीज़ साबित हुई थी। ओके, सो नेक्स्ट है हमारा भू संतुलन। भू संतुलन होता है समस्थिति, समस्थिति भी कहते हैं या फिर अर्थ बैलेंस बोलते हैं। तो प्राणियों को, सभी लोगों को अपने एनवायरनमेंट की सिचुएशंस के अनुसार ही कैपेबल वो लोग होते हैं कि मतलब हाँ ठीक है कि मेरा एनवायरनमेंट ये है, मैं इस एनवायरनमेंट के हिसाब से ठीक हूँ। अगर एग्जांपल के तौर पे मैं बताऊँ आपको कि मैं अभी क्लास रिकॉर्ड कर रही हूँ, अगर आसपास मेरे शोर होता या कुछ और चीज़ होती तो मैं क्लास रिकॉर्ड नहीं कर पाती, मेरा एनवायरनमेंट नहीं बन पाता, ना ही मैं आप लोगों को पढ़ा पाती। ठीक है, तो ये वो चीज़ है। इसके अलावा जीवों की जो अंदर की स्थिति होती है उसको बनाए रखने के लिए भी बहुत तरीके यूज़ करता है, बहुत तरीके। और जीवित प्राणियों के पास भी एक अंदर से बैलेंस बनाए रखने के लिए भी ये काम करता है। ओके, अब आ जाओ पारितंत्रों के प्रकार। पारितंत्रों के प्रकार जो है, सबसे पहला आता है हमारा क्या, टुंड्रा। पारितंत्रों के प्रकार में देखो बायोटिक और अबायोटिक जो हैं, ऑर्गेनिक एंड अनऑर्गेनिक, तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर पाई जाती हैं और इसी वजह से इसको इम्प्लीमेंट किया जाता है। तो तब जाकर अलग-अलग तरीके के प्रकार इकोसिस्टम के टाइप्स बन पाते हैं। ठीक है, तो अब सबसे पहला जो है हमारा आता है टुंड्रा पारितंत्र, टुंड्रा इकोसिस्टम। ये एक बहुत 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 तेज़ हवा और ठंडी जलवायु वाले वजह की वजह से बंजर हो जाता है। इस इकोसिस्टम में वर्षा बिल्कुल ना के बराबर होती है। इसमें बर्फ़ से ढके होने की वजह से ये एनवायरनमेंट जो है बहुत ज़्यादा मुश्किल बन जाता है। और इसके अंदर मौसमी सिचुएशंस जो होती हैं वेदर की, उसकी वजह से भी वनस्पति जो है वो डेवलप नहीं हो पाती हैं। और ये जो इकोसिस्टम है पूरे अर्थ के टेन परसेंट भाग में फैला हुआ है। जैसे ये पाया जाता है अलास्का, ग्रीनलैंड, आइलैंड, इसके अलावा रूस, उत्तरी कनाडा में, अर्जेंटीना, उप अंटार्कटिका द्वीप, ठीक है, यहाँ पर। इसके अलावा टुंड्रा पारितंत्र के तीन प्रकार होते हैं, जैसे एक है अल्पलाइन, अंटार्कटिक और अंटार्कटिक, ठीक है, आर्कटिक और अंटार्कटिक। भाई अल्पलाइन, आर्कटिक और अंटार्कटिक जो है टुंड्रा के तीन पारितंत्र हैं, टुंड्रा इकोसिस्टम है। इनको हिंदी में भी ऐसे ही लिखेंगे और इंग्लिश में भी ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है। तो इस पूरे इकोसिस्टम में बहुत कम तापमान पर होने की वजह से बायोडाइवर्सिटी बहुत नॉर्मल पाई जाती है। और यहाँ जाने वाले जो प्रमुख पादप होते हैं, कारीबू मोस है, पाइस्कू फूल है, बियर बेरी है, लाइकेन है, ये सब हैं। और पशु प्रजातियाँ भी यहाँ पर एक लिमिटेड ही हैं, जैसे ध्रुवीय भालू, कारिब, मसखरा बत्तख है, या फिर बर्फ़ उल्लू जो होते हैं वो है, कस्तूरी बैल होती हैं वो हैं। तो वो सब प्राणी जो हैं यहाँ पर पाए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारा वन पारिस्थितिकीय तंत्र। देखो भाई, पेड़ पौधे, झाड़ियाँ, लताएं, ये सब समुदायों को, इन सभी चीज़ों को क्या बोला जाता है? वन बोला जाता है। तो इस तरीके से इस पूरे इकोसिस्टम में जो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो है मृदा, मतलब मिट्टी और तापमान, ये सारी चीज़ें। तो जो हमारा वन पारिस्थितिक फॉरेस्ट इकोसिस्टम है वो एक वुडलैंड इकाई है। क्यों वुडलैंड यूनिट क्यों है? वो इसलिए क्योंकि इसमें बायोटिक और एबायोटिक दोनों कंपोनेंट्स पाए जाते हैं। तो जी फूल देने वाली प्रजाति जो हैं, फूल देने वाली प्रजातियां जो हैं स्तनपायी हैं, सरीसृप सरीसृप हैं, जलथलधारी हैं, मछलियां हैं, सूक्ष्म प्राणी हैं, ये सब कुछ फॉरेस्ट इकोसिस्टम में पाए जाते हैं, ठीक है। फूल देने वाली प्रजातियां एंजियोस्पर्म होती हैं और फल फूल ना देने वाली प्रजातियां जिम्नोस्पर्म होती हैं। तो ये जो होती हैं इनके बारे में आपको लिखना है, इनके नेम मैंने इसलिए बताए हैं। इंसान भी इन फॉरेस्ट इकोसिस्टम का ही भाग होता है, ठीक है। और उसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, शीतोष्ण कटिबंधीय में, उष्ण कटिबंधीय में और शंकुधारी में। तो ये जो इकोसिस्टम होता है इसके अंदर बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है। इसका मतलब कि इसके अंदर पेड़ पौधे, जानवर, इंसान सभी लोग पाए जाते हैं, सभी जीव जंतु पाए जाते हैं, कीड़े मकोड़े एंड ऑल थिंग्स, ठीक है। तो यहाँ वर्षा टाइम के अकॉर्डिंग होती है, जैसे महोगनी, रोज़वुड, सागवान, शीशम, साल, वॉलनट, चेस्टनट या पाइन, जैतून, इन सभी के पेड़ यहाँ पाए जाते हैं। और फॉरेस्ट जो हमारा इकोसिस्टम है इसमें जो जानवर पाए जाते हैं स्पेशली हाथी, गेंडा, शेर, लोमड़ी, मिंक, ये टाइप के जानवर पाए जाते हैं। और फॉरेस्ट ही इन ये जो है हमारा इकोसिस्टम, इसके अंदर जीने के लिए, सब चीज़ों के लिए सेफ्टी के साथ साथ मृदा की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये चीज़ हमने अभी पढ़ी है कि मृदा इसके अंदर सबसे स्पेशल एक फर्स्ट प्रायोरिटी पे जो चीज़ रखी जाती है वो मृदा होती है। नेक्स्ट है घास पारितंत्र, ठीक है। घास पारितंत्र चारागाह और ऐसे वृक्षहीन क्षेत्र होते हैं जहाँ पर सिर्फ घास की ही प्रजातियाँ पाई जाती हैं, क्योंकि बहुत बहुत कम बारिश की वजह से यहाँ पर झाड़ पेड़ नहीं उग पाते और इन्हीं की वजह से घास पैदा हो जाती है, पेड़ पौधे नहीं बन पाते हैं, यहाँ पे बहुत कम बारिश होती है। ठीक है, तो उत्तरी अमेरिका के और दक्षिणी एशिया के, सॉरी पश्चिमी के, रूस के स्टेपी चारागाह इस इकोसिस्टम के उदाहरण माने जाते हैं। इसके अलावा इस तरीके से इकोसिस्टम में शाकभक्षी भी बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। तो ये पूरे एरिया की कृषि में चेंजेस भी करते हैं और एक उच्च मतलब एक स्थिति को भी एक लेवल तक बढ़ा देते हैं। तो ये जो पारितंत्र होते हैं पूरे अर्थ की सतह पर ट्वेंटी परसेंट तक फैले हुए होते हैं, मतलब फैले हुए हैं और अलग-अलग देशों में अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं। जैसे अफ्रीका में सवाना, दक्षिण अमेरिका में पम्पास, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स। यहाँ पर गधे, ज़ेबरा और चिंकारा, बकरियाँ, ये सब टाइप के जीव पाए जाते हैं। और ये जो इकोसिस्टम है हमारा, इसमें दूध और चमड़ा भी बनता है यहाँ से। और भारत में आठ तरीके के, पूरे आठ तरीके के चारागाह परितंत्र भी पाए जाते हैं, मतलब घास परितंत्र सिर्फ भारत के अंदर। ओके, उसके बाद है आपका मरुस्थली पारितंत्र। मरुस्थली पारितंत्र में क्या है भाई? मरुस्थली पारितंत्र बेसिकली हमारा मरुस्थल क्या होता है? मरुस्थल रेगिस्तान जैसा होता है, रेगिस्तान होता है। तो मरुस्थल पारितंत्र पूरी अर्थ के वो क्षेत्र होते हैं जिसमें 25 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है। ठीक है, तो इन्हें अर्ध शुष्क क्षेत्र भी बोला जाता है, जो आधे से ज़्यादा से भी ज़्यादा शुष्क होते हैं, सूखे हुए होते हैं। और इनका तापमान ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर मिट्टी जो है बहुत गर्म रहती है और चलने लायक और मतलब नॉर्मली यूज़ करने लायक भी नहीं होती है। ठीक है, तो तापमान के बेस पर इन मरुस्थलों को टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। गर्म मरुस्थल जैसे थार रेगिस्तान ये है, ठीक है, ये जो फोटो मैंने लगाई है। इसके अलावा जो है लद्दाख जैसे ठंडे मरुस्थल, तो वो एक ठंडे मरुस्थल होते हैं, एक गर्म मरुस्थल होते हैं। मरुभूमि पूरे पृथ्वी की one and half seven parts में बटी हुई है और इस पूरे पूरे हमारे इकोसिस्टम के अंदर कांटेदार पौधे होते हैं, झाड़ियाँ होती हैं, जैसे नागफनी, बबूल, यूरोफी सॉरी यूरोफोबिया है, ये सब पाए जाते हैं। गूदेदार, इन सब का तना जो होता है बहुत गूदेदार होता है, जिसके अंदर जल संचित करके रखा जाता है। भेड़िए रेगिस्तानी, बिल्ली रेगिस्तानी लोमड़ियाँ या फिर पक्षी, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये सब जो हैं मरुस्थलीय पारितंत्र में पाए जाते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि वो गर्म मरुस्थल में पाए जाते हैं या ठंडे में, तो ये चीज़ डिस्क्राइब नहीं है। तो यही चीज़ आपको बस लिखनी है कि भेड़िए, रेगिस्तानी भेड़िए, बिल्लियाँ, रेगिस्तानी लोमड़ियाँ, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है यहाँ पर पाए जाते हैं। तो माना जाता है कि मेसोजोइक काल जो था हमारा, उसमें भारतीय मरुस्थल क्षेत्र समुद्र का भाग था, ऐसा बोला जाता है। और ठंडे रेगिस्तान में क्या क्या पाया जाता है ये मैं चलो बता ही देती हूँ आपको, वो आप गरम में लिख लेना। जैसे जंगली याक, भूरा भालू, कियांग या फिर हेम तेंदुआ, हिम तेंदुआ जो होता है वो, ये सब हमारे ठंडे रेगिस्तान में, ठंडे मरुस्थल में पाई जाती हैं। ठीक है, भारतीय शीत रेगिस्तान लद्दाख से किन्नौर तक फैला हुआ है और यहाँ पर बाजरा, गेहूँ, जौ, मक्के जैसी कृषि भी होती है। अब आता है हमारा जलीय पारितंत्र। जलीय पारितंत्र को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इन थ्री पार्ट्स को पढ़ने से पहले हम जलीय पारितंत्र देखते हैं क्या है। बाकी सारी इकोसिस्टम की तरह जलीय पारितंत्र का भी एक अपना तरीका है, अपना रूप है, अपनी एग्जाम्पल्स हैं, नदियाँ, तालाब, झीलें, समुद्र, ये सब कुछ है। तो इन सभी इको, इस इकोसिस्टम में पौधे, प्राणियाँ, प्रजातियाँ जल के अंदर ही होती हैं। ठीक है, समुद्र में नीचे देखिए ना आपने कितने जानवर होते हैं, छोटे छोटे पौधे होते हैं, घास भी होती है, सब कुछ होता है। तो ये एक बहुत अलग तरीके का इकोसिस्टम होता है जिसके अंदर हमारी स्टेबल और नॉन स्टेबल चीज़ें पाई जाती हैं। और जल के ही आधार पर ताज़े जल का, सागरीय जल का, मटमैले जल का, इन सभी तरीके के जलों को इकोसिस्टम मतलब वाटर इकोसिस्टम, एक्वेटिक इकोसिस्टम में डिवाइड किया जाता है। ठीक है, अब ये जो थ्री पार्ट्स में इनको डिवाइड किया गया है, पहला है तालाब पारितंत्र। तालाब पारितंत्र बहुत छोटे और बहुत बड़े आकार में होते हैं और ये मैक्सिमम गाँव में पाए जाते हैं और ये सबसे सरल, सबसे सरल जलीय इकोसिस्टम माना जाता है। तालाब स्थायी और अस्थायी दोनों होते हैं, स्टेबल और नॉन स्टेबल। इसके अंदर अलग अलग तरीके की फूड चेन चलती रहती है, जैसे मछलियाँ, मेंढक, घोंघे, केचुआ, ये सब कुछ इकोसिस्टम के तौर पे, ठीक है, फूड चेन की ये उसको खाता है, वो उसको खाता है, वो उसको खाता है और वो सबको खाता है, तो वो वाली चीज़ें हैं। उसके बाद आता है झील पारितंत्र। झील पारितंत्र एक स्टेबल होती है जगह, ठीक है, इसके अंदर पौधे या फिर मांस भक्षियाँ जो होती हैं वो ट्रांसफ़र होती रहती हैं। इसके अंदर इसके अंदर एनर्जी का जो स्रोत है, सोर्स है, वो सनलाइट से मिलता है। और भारत में ज़्यादा से ज़्यादा झीलें जो हैं वो हिमालय और सतलुज, गंगा, ब्रह्मपुत्र के मैदानों में ही पाई जाती हैं। ठीक है, एस्चुरी परितंत्र जो है नदियों का सबसे स्वच्छ जल जो होता है एस्चुरी में, मतलब समुद्री जल में होता है। ठीक है, एस्चुरी उच्च रूप से उत्पादक पारितंत्र भी होता है। इसके अलावा नदी पारितंत्र, नदी पारितंत्र जो है उसके अंदर वर्षा से ही जल भरता है, ज़्यादा से ज़्यादा बारिश से जल भरता है। उसके बाद है समुद्री पारितंत्र, तो इस तरीके के इकोसिस्टम का जल जो होता है, पानी, वो खारा होता है। और ये भारत के समुद्री पारितंत्र जैसे हिंद महासागर, अरब सागर, बंगाल की खाड़ी, इन सब जगहों पे पाए जाते हैं। तो इस इकोसिस्टम में पूरे वर्ल्ड की सेकेंड जो एक तरीके से प्रवाल होती हैं, भित्तियाँ, वो पाई जाती हैं। और पूरे वर्ल्ड का सेवेंटी वन परसेंट भाग जलीय पारितंत्र पर ही डिपेंड करता है। ठीक है, ये बात तो आपने कहीं ना कहीं पढ़ी होगी, सुनी होगी।
अब आ जाओ आपकी लास्ट यूनिट पर, पारितंत्रीय सेवाओं पर, ठीक है। पारितंत्रीय सेवाओं के लिए देखो, पहली चीज़ हमें ये जाननी ज़रूरी है कि पारितंत्र पर ख़तरे क्या-क्या हैं। देखो, इकोसिस्टम ज़िंदगी का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसके अंदर बहुत तरीके के ख़तरे हैं, जैसे इंसान लालच में आकर, लाभ में आकर चीज़ों का हास करता है। हाथी के दांतों को बेचने के लिए हाथियों को मार रहा है, हाथी की प्रजातियाँ कम हो रही हैं। इसके अलावा बहुत तरीके के चीज़ें, हाथियों के और भी चीज़ें बेची जाती हैं, या फिर इसके अलावा बहुत सारे जो हमारे जानवर हैं जो ज़्यादातर ठंडे मरुस्थल में पाए जाते हैं, उनकी चीज़ों को बेचना, ठीक है। उसके अलावा जानवरों को मारकर उनकी खाल का इस्तेमाल करना, या फिर पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचाना, पेड़ काटना, उनकी जगहों पे फैक्ट्रीज़ बनाना, ठीक है। तो वो सारे क्या है, हमारा इकोसिस्टम ही तो है ना, तो ये सब कुछ बर्बाद हो रहा है। पिछले 2000 साल में भारत में 600 प्रजातियां पौधों की ख़त्म हो चुकी हैं। नहीं तो भारत पूरी दुनिया में एकमात्र ऐसा देश था और है जहां पर अनगिनत पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं, अनगिनत। यहीं से ही पौधों की प्रजातियों का एक तरीके से समझ लो डेवलपमेंट हुआ। उसके अलावा रेगिस्तान जैसी जगहों पर भी बहुत ज़्यादा चीज़ें देखी जाती हैं। इसके अलावा बहुत सारे जानवरों का, बहुत सारे इंसानों का भी जो है डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। अगर आप लोगों को एग्जाम्पल के तौर पे बताया जाए तो कोआला जैसी प्रजातियाँ ख़त्म हो रही हैं, जो गिने चुने कोआला बचे हैं बस वही बचे हैं। इन फ्यूचर आपकी जनरेशन्स तो देख ही नहीं पाएंगी उनको, तो वो कोआला जो हैं उनकी प्रजातियाँ ख़त्म हो रही हैं। वाइट टाइगर की प्रजातियाँ कम हो रही हैं। क्यों हो रही हैं भाई? इंसानों के लालच की वजह से। तो पारितंत्र को, इकोसिस्टम को इंसान से ख़तरा है, जानवरों से भी खतरा है, सबसे खतरा है, स्पेशली इंसान से खतरा है, ठीक है। अब जो सेवाएं दी गई हैं, पारिस्थितिक तंत्र सेवाएं प्राकृतिक द्वारा समाज को प्रदान किए जाने वाले अनेक लाभ हैं। जैव विविधता जैविक जीवों के बीच की विविधता है जो पारिस्थितिक तंत्र के कार्य और सेवाओं के वितरण के लिए आवश्यक है। भाई इन्होंने यहाँ पर क्या बोला है, इन्होंने ये वाली चीज़ कि इकोसिस्टम सर्विस जो है ना एक बहुत इंपॉर्टेंट और बेनिफिट के लिए है। जस्ट लाइक एग्जांपल जो हमारा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1988, 1981, 1989, ये सब जो बनाए गए हैं एनवायरनमेंट को सेफ रखने के लिए। अब एनवायरनमेंट में ही तो सब कुछ आता है ना, इकोसिस्टम है, इंसान है, जानवर हैं, पेड़ पौधे, खाना पीना, जीव जंतु, कीड़े मकोड़े, सब कुछ एनवायरनमेंट के अंदर आते हैं, इकोसिस्टम जो कहलाते हैं, ठीक है। तो ये मैंने इंग्लिश में भी लिखा, आप इसको कॉपी कर लेना।
अब आते हैं पारिस्थितिक तंत्र क्या होता है। पहले हमें एक छोटा सा ये डिफाइन करना है, क्यों? क्योंकि इस पे सेपरेट क्वेश्चन आता है इसलिए। जीवित तत्व जो एक दूसरे और उनके निर्जीव वातावरण के साथ बातचीत करते हैं, दुनिया को लाभ या सेवाएं प्रदान करते हैं, उसको हम इकोसिस्टम बोलते हैं, पारिस्थितिक तंत्र बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा बात रखी जाए तो पारिस्थितिक तंत्र सेवाएं मानव जीवन को संभव बनाती हैं। उदाहरण के लिए पौष्टिक भोजन और स्वच्छ पानी प्रदान करना, रोग और जलवायु को नियंत्रित करना, फसलों को परागण और मिट्टी के निर्माण में सहायता करना, मनोरंजक, सांस्कृतिक और आध्यात्मिक लाभ प्रदान करना, 125 ट्रिलियन डॉलर के अनुमति लाभ प्रदान करना, सॉरी अनुमति मूल्य के बावजूद इन संपत्तियों का राजनीतिक और आर्थिक नीति के पर्याप्त रूप से हिसाब नहीं है, जिसका अर्थ है कि उनके संरक्षण और प्रबंधन में अपर्याप्त निवेश है। भाई सीधी बात यह है, इन्होंने बोला है कि इकोसिस्टम की जो ये सेवाएं होती हैं ये हमें बहुत तरीके से हेल्प करती हैं। हम स्वच्छ पानी पीते हैं, स्वच्छ पानी से नहाते हैं, कपड़े धोते हैं, बर्तन धोते हैं, इसलिए उससे हमारी हेल्थ सही रहती है। हेल्थ सही रहती है तो हम अच्छा खाना पीना भी खा पाते हैं, वो हमारी हेल्थ को और लगता है और अच्छे खाने पीने का हम मज़ा भी उठा पाते हैं, ठीक है। उसके अलावा हमारे कल्चर को दिखाने के लिए कि अगर आपको बोला दिखाया जाए, अगर मैं आपको एक नॉर्मली बताऊँ तो दुनिया में सबसे कुछ देशों की अपने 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 कुछ फेमस काम हैं, उसमें से इंडिया का सबसे फेमस और सबसे पुराना काम है कृषि करना। तो उस चीज़ के लिए अब वो हमारे कल्चर को, हमारे संस्कृति को, हमारी राजनीति को, सब चीज़ को डिफाइन कर रहा है, तो वो वाली चीज़ है। इसको मैंने इंग्लिश में लिखा है, कॉपी कर लेना, ठीक है। एक बार और दिखा देती हूँ। Ecosystem service make human life possible, for example by providing nutritious food and वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है। ये सारा आप कॉपी कर लेना। पारिस्थितिकी तंत्र दुनिया को चार तरीके के लाभ प्रदान करता है। ये जो इकोसिस्टम सर्विस पढ़ी थी, अब ये चार लाभ पढ़ के हम अपने चैप्टर को क्लोज करते हैं। भौतिक लाभ है जो लोग पारिस्थितिकी तंत्र से प्राप्त करते हैं। एग्जाम्पल के लिए भोजन, पानी, फाइबर, लकड़ी, ईंधन आपूर्ति, ठीक है, ये सारी चीज़ें, तो ये इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। सेकंड है पारिस्थितिक तंत्र प्रक्रियाओं के नियमन से प्राप्त लाभ है, जैसे वायु गुणवत्ता और मिट्टी की उर्वरता का नियमन, बाढ़ या फसल परागण का नियंत्रण, ठीक है, ये इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आप इसको कॉपी कर लेना। नेक्स्ट है अन्य सभी पारिस्थितिक तंत्र सेवाओं के उत्पादन के लिए आवश्यक है। उदाहरण के लिए पौधों और जानवरों को रहने की जगह प्रदान करना, प्रजातियों की विविधता की अनुमति देना और अनुवांशिक विविधता को बनाए रखना। अनुवांशिक विविधता हमारी जेनेटिक मेंटेनेंस वाली बात यहाँ पर बताई गई है। एंड इसके बाद लास्ट है हमारी गैर भौतिक लाभ है जो लोग पारिस्थितिक तंत्र से प्राप्त करते हैं। एग्जाम्पल के लिए सौंदर्य और इंजीनियरिंग प्रेरणा, सांस्कृतिक पहचान और आध्यात्मिक कल्याण, ठीक है। इसके अलावा गैर भौतिक लाभ हैं जो लोग पारिस्थितिक तंत्र से प्राप्त करते हैं, उदाहरण के लिए सौंदर्य, इंजीनियरिंग प्रेरणा और ये सारी चीज़ें। ये अगेन रिपीट कर दिया है गलती से, ठीक है, तो यही वाली चीज़ है यहाँ पर, आपको इसको लिख लेना। ये चारों लाभ आपको बहुत अच्छे से डीपली डिस्क्राइब करने हैं। ओके, सो ये इंग्लिश में भी मैंने यहाँ पर लिख दिया है, आप इसको कॉपी कर लेना। अब जी आपकी यूनिट टू जो है वो ख़त्म हो गई है। यूनिट टू के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ जैसे कि मैंने आपको बोला है कि आपकी क्लासेस के लास्ट में मैं आपको प्रोवाइड करूँगी, तो वो हम देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है how food is obtain from decomposition, अपघटन से भोजन कैसे प्राप्त होते हैं, ये हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था। Define eco succession, what are the various type of eco succession, ठीक है। इको सक्सेशन के जो वेरियस टाइप्स हैं और इको सक्सेशन क्या है वो बताना है। What is an ecosystem, how many types of ecosystem are there, list with examples. Examples के साथ बताने हैं इकोसिस्टम क्या है और कितने प्रकार के हैं। Write in brief about the food chain and food web. Food chain and food web को ब्रीफली डिस्क्राइब करना है, मतलब थोड़ा थोड़ा सा डिस्क्राइब करना है। नेक्स्ट है write down the difference between aquatic and terrestrial succession, ठीक है। जलीय और स्थलीय वाला जो था, जो अभी हमने पढ़ा है, उसको आपको डिस्क्राइब करना है। List two main component of the ecosystem, what are the physical factor that affect the organism distribution in different habitats, ठीक है भाई। इन्होंने पारितंत्र के दो मुख्य घटक पूछे हैं और उसके बाद इन्होंने भौतिक कारक भी पूछ लिया है, उसको बता देना। What is an ecological pyramid, name three types of ecological pyramid. Ecological pyramid क्या है वो बताना है और उसके थ्री टाइप्स बताने हैं। एंड उसके बाद आप लोगों का ये कंप्लीट हो गया है। अगर आप लोगों को कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो या कोई भी सजेशंस हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या Telegram चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.